अब हमारे लोग तुम्हें एक जगे ले जाएंगे वहाँ पे क्या करना है क्या आप बात करनी है सब बताएंगे पांस साल पहले हुए रेप्स, मर्डर्स, रॉब्रीज ये सब करने वाले तुम लोग ही थे ये तुम्हें पुबूल करना होगा प्रताब सर इन सब का इस्टेट्मेंट ले लो जी सर और जो घायल है उनका इलाज करवाओ ठीके सर प्राइम इनेक्ट कराओ ओके सर कौन से जनम में क्या बाप किया था हमने जो हमें ये जिलना पढ़ रहा है पूरी दुनिया चोड़कर क्या इनने सिर्फ आम ही मिले थे अपनी नफरत दिखाने के लिए हमें क्यों मिल रही है ये सजा गोट में शाय है तो हमें याय मिल सकता है ना तो तब तक हमें जिंदा रहना होगा ना तो खाओ खाओ यही घर है ना अहां साहब यही घर है कैसे किया था बताओ यही यही पर वो दीवार के पर कहां पर वहां पर अहां साहब वही पर उनने सब पता रहता था था यह घर में कौन कोई नहीं था तब उन्होंगें अपना काम कर दिया पीने के लिए पानी मांग आज वह अंदर जा रही थी कॉन यही क्या है इधर आ कैसे मारा था तुन्हें वो सहब रोड से मारा साथ प्रताब सर हथियारों का बैक कहां पर है आ सर यहीं बढ़े यह लो कैसे मारा तुने यह वाला की यहें यही अना करताब कहां पे आंगन में मारा या घर के अंदर मारा साहब यहां पर साहब जब वो लिंकी जा रहे थी तो मैंने आकर उसका साहब कहां पर साहब साहब बता यहीं पर ना उसके बाद उसके बाद इस लुम की तलाशी लेके इस लुम में गया था साहब जेवर कहां मिले दिखाओ इसी ड्रायर में साहब यही है ना ठेक से देख के बता यही जेवरा साहम तूने क्या किया पैसे मिले थे साहब खर्चा कर दिया मैंने चल दिखा फिर उसके बाद मलाया ने उस लड़की का फैदा उठाये साहब उसके बाद हम दोनों ने भी उठाये फैदा दोनों ने तूने पहले तूने किया वो साहब पहले जो मारता है ना वही पहला फैदा उठाता है तब क्या कर रहे थी मैं यहां पर ऐसे बैठी थी उसके बाद उसके बाद वो दोनों ने आकर मुझे जेवर दिये प्रता यही जेवर थे न देख ओधर क्या देख रही है, यहाँ देख के बोल यही जेवर थे न हाँ हाँ साथ उसके बाद अनुने ठिया मैं लेकर नीचे गई और खाना खाई साथ उस लड़की का क्या किया मलाया के चाने के बाद हमने उसका फाइदा उठाया साहब उसके बाद मार दिया साहब कैसे वो चाको रही वो क्या है साहब हमने उसके पल्लु को गले लफेट कर कस के कस दिया और वो मर गई यह तुम्हें कैसे पता चला हमने उसे असे देखा वो सांस नहीं ले रही थी प्रताप यह जाओ इने हैं चलो ए चलो उट केंपी कल जो कहा वो सब याद है न अब मैं तुझे जो बोलूंगा कल तू वैसा ही बोलेगी समझ गई न हाँ साहब मैंने घर के सामने जाके केट खोल के अंदर जाके कॉलिंग बेल दबाया कैमेरा में जाके केट खोल के अंदर जाके कॉलिंग बेल बजाया साहब लड़की आई उसको उसको हम पे शक हुआ लगता था साथ अब लड़की के दर्वाजा बंद करने तक गोविन ने जाकर उसका मूँ बंद कर दिया साथ है कैमरा देखके बोल उसको उसके मूँ बंद करके उसके बाद उसका मूँ बंद करके वहां से उसे ले जाके जूले से बांद के उसके साथ एक एक ने रेक करके गला काट के मार दिया बात समझ में आई ना अब ऐसा ही बोल उसके बाद उस लड़की को जूले से बांद के बार को लोगना शुरू कर दिया साथ इसको मलया को वो लड़की पसंद आई इसलिए उसने उसका फाइदा उठाया साहब अब बताओ तुम लोगों ने क्या किया हम इस रास्ते से चलकर आ रहे थे साहब तो यहां पर सामने लाओ सामने लाओ माई को ठीक से रिकाओड करो अनिक वोलना हमने पहले दूसरा घर देखा था स्वाड़ और उस घर का बुज़ूर। मर घया था साहब II निराज़्ों कि लौट रहे थे तो यहां तتم किया साहब है ओप सभर को या आदमि नहीं होगा इसने गर में भुसते है इस ने ही इस घरρί इस घर ने को गया वो लड़की कहा पर थी ये बताओ चलो साथ वो यहीं पर सुई भी थी उसका सर किस तरफ था यह बता उस तरफ था इस तरफ मतलब टीवी के पास तर तुमने क्या किया इस त्री इस त्री वहां पर रखी थी सब अरे इस लेकर आइंगे लिए सब्सक्राइब ठीक है यहीं था यहीं वालिस्टरी तुने कैसे वार पता इससे लेके पीट पर रख दिया िस तरी पर उसके बार क्या हुआ यह पता आगे वो लड़की यहीं नीचे गिर गए ती उसके को लेके बार जात्या की तारिक 64 wie अधिया का इस्थान मक्का दुना गाउं नरायनी का शेत्र पीजी पुरा गाउं मंदिया जिला गुनेगर स्रिमती मुनियाप्पा उम्र 32 साल साहब है कैमरा में देखके बोल मलिया वेंकिया गोविंदा मदुराई शनी भगवान के मंदर जाके आ रहे थी साहब वैसे आ रहे थी तो वहाँ पे एक घर में अखेले एक वारत कहां कर रही थी साहब घर में अखेली थी साहब उसे पकड़के हमने उसका फाइदा उठाया पहले वेंकिया था साहब पहले क्या कहा था वो बोल सेनपु है ना हां तो वो बोल साहब इसके बाद मैंने और वेंकिया ने किया था साहब सब होने के बाद डीजल डाल के कैरोसिन तेल ठेक से भोल साहब बोल, उस पे केरोसीन ओयल डालके जला दिया साब, जला दिया साब, ये सारी बातें कल कोट में ठीक से बोलना, बोलेगा ना, हाँ, प्रताब, उट, उट, जल, जल, अबी केरफॉ, कल कोट में पेश करना, पूर एडिट करके भेज़ दे, आ, जियाओ, जबादाब, प्रताब, झर, पेन चला, चलाब, जल, उट, बोल, जल, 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 जोड़ दोगा तुम सब को जहर के बाहर ले जाके छोड़ देंगे कहीं पर भी जाके जीलो हर महीने पूली स्टेशन में आकर सब को साहिन करनी होगी याद रखना हमारी नज़र तुम लोगों पर रहेगी बाहर अगर तुमने कुछ भी घलत कांग किया या अंदर में उन लोगों ने कुछ गलब किया तो सब का एंकाॉंटर कर दूए यह एंगे इसाथ और पिंगे इसा प्राइद के इसा प्राद प्राद को रामस्मविनाशे कि दाक्षजय कर दो आसा जौकाँ कि दाक्य लुदल कर दो प्षिंधिर उडक्म उष्केश्ण जया कॉण सब वन्दों कर दोन फजनIES जा वंत कि दोत वasında बार विए विए जया कि देख कि दोत व्या के देतんな हमारी जान लेकर तो देखो साब कैसे मज़ा ले रहे हैं तो प्ला नहीं होगा तुने अर्क्या क्यों क्या हुआ पुलिस वाले इन लोगों को इतना कष्ट करके यहां क्यों लेके आये हो इने तो वही जिन्दा गाड़ देना चाहीं था फाल तुमें टाइम बेस्ट कर रहे हो यह इतना आसान नहीं है सर यह दिपावली वाले पिष्टल नहीं है हमें एक एक बुलेट की हिसाब देनी पड़ती है रिवाद छुटना नहीं चाहिए हिसाब का रिवाद छुटना नहीं चाहिए handle with care कल जब ये सब famous criminals हो जाएंगे उसका कारण सिर्फ हमारा department नहीं है उसके पीछे आप भी हैं ये इन्हें पता चलना चाहिए इसलिए इन सब को यहां लेकर आया अब देखेगा सर मेरी जीत आपकी आँखों के सामने ही है अरे आँखों के सामने क्या कौन सा कोई मुझे सबूत मागने वाला है मार डाल इने कोई पूछने वाला नहीं अरे हमसे पूछने वाले हैं सर, उपर के अधिकारी, जज, लोयर्स, रिपोर्टर्स, मीडिया वाले, उन सब को हमें जवाब देना पड़ेगा अब मुझे 15 लाख रुपे दे दिजिए, मैं सब का मूँ बंद कर दूगा सर प्रताप, सर, ले जाओ, छाल रहे, एपूलिस वाले, पूरे पैसे एक साथ दूँगा लेकिन, काम पक्का हो जाना चाहिए यह सारे क्रिमियर्स हैं, यह साभीत होने दिजीए, उसके बाद देखियेगा, हम जैसा सोच रहे हैं, वैसा ही होगा चलता हो सर जैदाद है और उस जैदाद पे हमारा पूरा हक है हम लोगों को रखें तीनों को छोड़ रहे हैं वो पुलीस छाज लॉयर ये जमिंदार सब हमारी जैदाद हतीआने के लिए शुदाने के लिए कोई नहीं आने वाला, हमें कुछ करना पड़ेगा, कुछ राग कुछ तो हम ज़रूर करेंगे, गुद मॉर्णिंग, प्रताप, जी सर, एक मिनुट, मैं कोट के लिए निकलता हूं सर, ठीक है जाईए सर, गुद दे सर, उन सब को कोट में पेश करना है, स जैज के सामने परिशानी होगी समझ गैना ऐसा कुछ नहीं हो सर ट्रीटमेंट द्रवाकी लेकर आयाओ मैं क्या हो रहा है क्या हो रहा है है अट टेकी कैसे घूर रहे हैं ये लोग आपस में मारा मारी करके जज के सामने ये साबित करना चाहते हो कि हमने टॉर्चर करके मनवाया है क्या हो सर इन सब को किस ने मारा सर आपस में मारा मारी की फिर दिवार पर सर पटक दिया इसे भी कोट में लेकर चलो गवाही देने के लिए किसी को नहीं छोड़ोंगा तो इस वाले जो गुना हुने नहीं किया है वो भी हम परीफ तोप रहे हैं और आप सब प्रेस वाले भी उसे बड़ी बात बना कर टीवी में दिखा रहे हैं और उस दिन कोट के सामने ऐसा करने की क्या ज़रू रसी? आपको क्या फाइला हुआ पूछने लगे इस पर पूरी प्लानिंग आप की थी ना बताईए आप पुलीस से यह बात क्यों ने बताईए सब की सामने ही कमीने कहीं के फोटो लेगा चकल में क्या रखा है इसकी निकाल चलो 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 पुलीस समाज की रक्षा के लिए होती है सुनाधां पर तुम्हारी कहानी सुनने के बाद यह पता चला उन्होंने इतना निया किया यह पुलीस वाले उनके पास जो अधिकार है उसका यह लोग पूरी तरह से दुर्पियोग कर रहे हैं आप लोगोंने मुझसे सच्छी कहा रहें इसका अब मुझे पूरा यकिन हो गया है देखो मेरी कलम आज से तुम्हारे की होगी तुम्हें किसी से डरने की जरूरत नहीं है मैं जरूर न्याय दिलाँगी एंगन जरूर इशाओ ऐसं prefix डान एंगच की तक्यद नहीं इस दोडे मेरी देजदाइं डिस्ते शिदमियोग करता है डिसरस्ते पांजी की जबढ़ए आपकी न्यूस काभिले तारीफ है जो सचाही किसी को पता नहीं थी यूसे आप बाहर लेकर के यही जगनलीजम को आपने एक नया अर्थ दिया है मैंडम यू वर रिली अमेजिंग मादम वी निद मनी मोर पीपल लाक यू देरिंग अन करेजिए थैंक यू अपने जो आर्टिकल लिखी है वो आप खुदी पढ़के खुश हो रही है क्या अब तक तो नहीं लेकिन आज मेरी कलम के आगे खाकी आकर खड़ी हो गई है अब मैं खुश हूँ वाव वाट एक क्रियेटिविटी क्रियेटिविटी का प्रदर्शन करने वाले लेखक होते हैं सच को सामने रखने वाले जर्नलिस्ट होते हैं पहले इन दोनों के बीच का अंतर जान लीजिए अंतर जानता हूँ इसलिए मैंने क्रियेटिविटी का या आप अपनी स्क्रिप्ट ले जाकर किसी प्रोडूसर को दीजिए पुलिस को क्रिमिनल और क्रिमिनल्स को हीरो दिखाएंगे वो और आप भी अच्छा कमाल होगी अच्छे सला है अगर आपके हिसाब से ये स्क्रिप्ट होती तो इस कहानी के कॉपिराइट्स के ओनर आप ही होते ना और नहीं तो क्या मेरी ये स्क्रिप्ट पूरी होने से पहले ही आपने एक नहीं कहाने लिखकर उसका निर्देशक लेकर डायलॉक सब कुछ लिख डाला अबाव ओल वाट अ कास्टिंग यार किसी का भी चेहरा देखने पर यही क्रिमिनल से ऐसा यकिन करना ही होगा अब जान लिजे अब तक आपने जो किया वो सिफ ऑडिशन था असली सच मैंने पब्लिश किया है सच और जनलिजम का अंतर मैं तुम्हें पताँगा उसे सहन करने की शक्ति है तुम्हें मेरे सच को जूट साबित करने की शक्ति आप में है क्या हम्हें है है अब जक आपाँगागा तुम्हें नर्च और खeteं नर्ची आजेन का कि अच्त्त तमाँ शुल्भ दोगल ्कोर्फ वॉथ क्या है मैडम है निर्दोश लोगों को फसाने की योजनम मैंने बनाई अब तक आपने जो कुछ भी किया न वो इंटरव्यू नहीं है इन्होंने जो कुछ भी कहा वो सुन के आप मान गई वो सच नहीं है ये निर्दोश है ये मान कर पेज पेज आपने लिखी है न वो वास्तविक्ता में नहीं है अधूरी जानकारी से कुछ भी लिखके आप जनता की मेजरों में हमारी छबी खराब कर रही है मेरी राय ऐसी बनी इसलिए मैंने उसे जनता की राय बनाई इनके आने वाली पीडी को सर जुका कर ना जिना पड़े इसलिए मैंने पब्लिश किया क्या कहा वाह आने वाली पीडी मैडम असी हत्याओं के दो गवाब पैदा किया है मैंने ऐसा आपने लिखा दो गवाँ पैदा करने वाले के लिए 70 गवाँ पैदा करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो भी 5 साल में मैडम, किस सैंगल से देखने पर ये आपको निर्दोशने सरा रहा है देखिए, इसकी शकल देखिए हट यहां से, हट हट, कुई धरा यह कौन है पता आपको, हां, उमेश रेड़ी, 14 rapes और murder case है इस पे, मानता है क्या, मानता है क्या, बोल, बोल, नहीं मानेगा, चल बात, है, तु इधर आ, इस तरह आखे पाल पाल कर क्या आप देख रहा है तू, मैडम, जानती है, इसे सिर्फ दो case के कारण सजा मिली है, पर off the record की आवाक तीस है, चल जाओ, सर, सर, प्लीस टॉप इन, ओ, हो, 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 आजाओ, गला काटने वाली सावित्री, यही है न, औरत के नाम पर यह कलंक है, मैडम, जान लेती है, जान लेती है यह, साब, साब, हमें कुछ, कुछ भी पता लिए साब, हम निर्दोश है साब, आ क्या कर रहा है सार, आप, प्रेस वालों को सामने मार रहे हैं, मैं आपको कंट्रोल कीजिए सार, मेरी लिखीवी आठ हजार गनों में से सिर्फ दो क्या ने लेकर एक डिरेक्टर ने बहुत अच्छी फिल्म बनाई है, उसे सिर्फ इतना ही पता था, जंता को भी बस इता ही पता चला, कलम की ताकत तलवार से भी जादा है, ये मान कर जनलिज्म की पढ़ाई करके, किसी भी चार अपरादियों का इंट्रव्यू लेकर, और उसके साथ ऐसे कमीनों की बताईवी कहानियों पर भरोसा करके, हमने निर्दोश लोगों को भसाया, ऐसा लिखने वाली इनके द्वारा किये वे रटपाद के गुनाहों का असी साल का इतिहास है, सुनेंगे क्या? सुने की सुर्क्षा करने के लिए मुझे यहां भेजा गया है, यह सब कैसे हो रहा है कुछ पता है तुम्हें? सर, वो लोग चार पीडियों से अभी तक चोरी ही करते आ रहे हैं सर, काम समुद्रा मदराज जाने वाले मार्क के बीच में यह स्टीम इंजन एक जग़े पर सुलो हो जाता है सर, उसी मौके का फायदा उठाके यह लोग लूट लेते हैं सर, कित्रे लोग होंगे तो? तक्रीबन तक्रीबन चारीस लोग होंगे, हाँ हाँ सर, ठीक है, मुझे वो काउँ देखना है, तैयारी करो, यस सर, सभी लोग ध्यान से सुनिये, सुखे का समय है न, खेतों में मजदूरी करने के लिए काम नहीं है इसलिए, खाने के लिए डाका डाल रहे हो, वहाँ पे यहाँ पे चोरी कर रहे हो, काडियों को रोक के लूट रहे हो, और इस सब से उपर, कोलार से सोना ले जाने वाली रेल को रोक के उसमें डाका डाल रहे हो, तुम सब को मारवार के जेल में डाल दुआ, जिन्दगी भर फिर तुम लोग वही सरते रहोगे, साहब हमने कोई भी डाका नहीं डाला है साहब एई या तुझे ये किस ने बेचा मुझे इन्होंने बेचा है सर अगर हम ऐसा करते तो ऐसे थोड़ी ने रहते हैं साहब हम जैसे परशा क्यों कर रहे हैं साहब हाँ आखरी बार खावरदार कर रहा हूँ सो चाल लो बातों से अगर तुम सुदर जाओगे तो सरकार से सिफारिश करके मैं पीच की खेती वापस शुरू करवा के तुम्हारी जिन्दगी सही पट्री पहला सकता हूँ लेकिन फिर से खलत काम करके बच्चरे की अगर सोच रहे हो तो मैं तुम सब के सर पे इनाम रखवा के एक लाइन में खड़ा करके गोली मार दूँ हाँ एए खड़ाओ तुम सब ट्रेन के जाने के वक्त एक साथ पुलिस टेशन पर आकर हाजर ही दोगे ट्रेन के चले जाने के पाद तुम लोग घर जा सकते हो अगर कोई भी वहाँ हाजर नहीं हुआ मैं अपने हाथों से उसका गोलाद दबा दोगा यार रखना मुनियप्पा आया हुशाब तिमाया आया हुशाब रमया यहीं पे ओँशाब रंगना आया हुशाब सर पूरे 35 लोग आये हैं सर मतलब सब के सब यहीं है न हाँ सब यहीं है सर देखो सर इन सब को सुबह तक यहीं बिठा के रखना और ट्रेन के जाने के बाद इन्हें यहां से जाने देना ओके सर सर कल वो लोग यहीं पिते सर फिर भी ट्रेन के तीन डब्बों से सोना चोरी हुआ है सर बट्रा तुम लोगों ने हाजरी ठीक से निया लगवाई थी सर वो गिनने के बक्त हाजरी बराबर थी सर लेकिन फिर भी कुछ लोग बच गए ना कि अधिकर मैं देख लूंगा आपको चूरी करके गायब हो रही है ना मेरी बात ध्यान से सुनो मैं खुद उनके पास जाकर उनकी मदद करूँ ऐसी जबान दे कर आया था फिर भी बो लोग लगाता ट्रेन से चोरी करते जा रहे हैं मैं उन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला मुझे तो लग रहा है ये पुलिस वाला हम सब को कुछ न कुछ करेगा जरूर कुछ भी नहीं था तो हमारे गाउं में आके हाजरी का रिवाद ले आया ये तुमने जैसा कहा था हम नहीं हैं फिर भी ऐसा कहा कि हम ही हैं ऐसी हाजरी लगवा के आया हूं मैं अब क्या करें उसे सब पता चल गया लोटी हुई ट्रेन को देखके उसे सब समझ में आ गया मुँपे लालटेन मार के उसकी रोश्णी में अपनी बड़ी बड़ी आँखों से हमें भूर के हम सब को हाजरी देने के लिए बुलाएगा वो साहब इसलिए अब अवे खाली आती घर जाना होगा ऐसे कैसे होगा भाई पुलीस कितनी भी कोशिश कर ले उनकी आखों में धूल जोग कर ट्रेंजे सोना चोरी करते थे सारा काम अच्छे से चल रहा था अब से ऐसा नहीं होगा ऐसा नहीं होगा तो कशी चलेगा कल ट्रेंज लूटने होगे बस तिक्मिया साहब अंतिर साहब गयां पिटा चालें साहब हाजरी के वक्त धोका देकर तो फिर से ट्रेंज लूटने की सोच रहा है क्या अब तेरे ये पैत्रे बिलकुल नहीं चलने वाले और जरूरतों में उन्हें चोर बनाया ये सोच कर जीने का रास्ता दिखाऊंगा तुम्हारे माथे की लकीर बदल दूँगा कहने वाले आदमी का सिर काट देने वाले वैसे राक्षोसों के खून से पैदा होता है ये डी गैंग देश को आजादी मिलने के बाद हमारी सरकार ने आसपास के गाउं के चोरों को एक ही गाउं में रहने के लिए कहा उस गाउं को एक सेटलमेंट कोलनी डिकलियर कर दिया गया उस गाउं में बड़े होते ही इनको चोरी करना खून करना इन्हें दूद में मिला कर पिलाया गया है इनके माबाप के द्वारा बच्चीनों ये देखे में न उसने मेरे मूपर जोल से मार दिया इस बार वो कमिना नहीं बचेगा, तेरे हाथों से उसके दात तुड़ाऊंगा तेरे मूपर भी उसने मारा क्या नई मेरा खुल नहीं है, मैंने जिसको काटा था उसका हमारे बारे में किसने बताया पता नहीं इस सा तुम लोग कह रहे हो कल बड़ी बड़ी चोरिया करोगे तो सौ लॉग मारेंगे तब क्या करोगे? तुम्हारी चमड़ी को मोटी चमड़ी बनाने के लिए ऐसा मार खाना ही होगा शरीर मजबूत होने के लिए ऐसा मार सहना ही होगा ए चुडेल, मुझ क्या देख रही है, चुले पे डाल रखिये, जा कर देख, अरे जा का ना प्लान करके चोरी करना है, चोरी करने के बाद कैसे भागना है, पकड़े जाने पर क्या करना है, कैसे करना है, यह सब कुछ उनकी माँ उनने घर में घर में ही ट्रेनिंग दे कर भेशती थी वो कितना लंबा है पता है बाबा, पर हम तो छोटे हैं के हैं से मारेंगे. पिला के उनका पासिना बहा रहे हो, ये लो, पीलो, चोरी करने के बाद बच कर भाजने के लिए, जादा ताकत के लिए, एक बार अगर पकड़े गए तो जंता की मार से बचने के लिए गदहू का खून पिला कर इन्हें पालते हैं देखो रे, कला मावस्या है, गाव में कोई नहीं होगा बुज़ारी रात को जाके सुबा आएगा, ये अच्छा हो सरे, हंडी उठा के ले आओ भगवान आके निकाल लेगा, भगवान कर रहा है भगवान, जैसा काव ऐसा कर भगवान की उठी में पैसे डालने वालों का श्राप लगा तो, भगवान हमें ऐसे नहीं छोड़ेंगे भगवान श्राप ऐसे शब्द बोल रही है हाथ में कपड़ा बान कर जाओ कोई भगवान कुछ नहीं करेगा ऐसा करने पर भगवान कुछ नहीं करेंगे ना जितना कहां है उतना करो सवाल पूछ कर टाइम बर्बाद मत करो इस वक्त भागने वाले सिर्फ वही नहीं थे हमारा देश भी गाओं छोड़के शहरों की तरफ भागने लगा जमीन पर भरोसा करने वाले सभी जमीन को भेच के रियल इस्टेट के नाम से शहर के आसपास के 382 गाओं में से 275 गाओं को सिलकॉन सिटी के निर्मान के लिए दे दिया गया और उसको बाग ये गैंग वाले ये सोच कर कि अब इस गाओं में चूरी करने के लिए कुछ भी नहीं बचा है शहर की तरफ चाए बाद्स उन्हें बचास के लाओं भीचास के लाओं में वाले ये येप गुछ लिजना रो पानके सा में का शूरी अर्वट banco का डान में का शूरी लाक शूरी आमा सा रब दिने में रहरी शजर कावया रात का बचा हुआ खाना है लाकर इसे दे दो ठीक है मालके मैं कोई भीखारी नहीं हूँ तो फिर कोई काम होगा तो दे दीजिए आप जितने भी पैसे देंगे उसी में काम कर लूगी क्या काम चाहिए तुम्हारी जाती कौन सी है दादी भूक की कोई जात होती है क् गीता हाथ में रखकर कैसी बाते करें है अगर खाने को मिलेगा तो मैं कुछ भी करूंगी मालके ठीक है आजाओ यह मुझे दे दीजिए कौन है क्या पता अंजान है जिसे हम जानते भी नहीं क्यों रे मेरी बातों का कोई मोल नहीं है मैं जातपात भी नहीं पूछू क्या आप कभी भी अच्छी बाते नहीं कर सकती क्या दादी कौनसा गाँ है तुम्हारा मुलबाग के पास काम से मुझ्रा में थी आच्छा ठ सुनिए, पुलीस वाला है, अरे, खागी कपड़े सिर्फ पुलीस वाले नहीं बानते, वो पोस्टमेन है, लेटे लेकर आया है, जा कर ले लो, जाओ, हलो, नहीं चाहिए, हम तीन दिन घर पर नहीं है, तुरुपती जा रहे हैं, तुरुपती से आने के बाद ही काम चालू करेंगे, हाँ, चेक करके पैसे निकालकर सबको पेमेंट कर देना, अहाँ, पक्का प्रसाद तो लेते ही आऊंगा, क्या हुआ, थोड़ा साफ कर दिया ना, नहीं मालकिन, बस थोड़ा समझा, चीक है, काम पूरा करके बाहर रहो, मैं आपके नहाना दूँगी, टाइंग पर पेमेंट हो जाएगी, ठीक है, ठीक है, सुनी, कॉफी लीजे ना, पैकिंग वेकिंग सब हो गई है न, हाँ हो ग ये लो, ये ठीक से बैठना नहीं आ रहा तुझा और चाहिए, क्या है, वाँ, क्या सुए है, देखो तो जरा, अरे बहुत सोली है, तुमसे बहुत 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 है, सब्सक्राइब, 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 सब्सक्राइ केमपे रात को जाएंगे तो बहुत रुकावाट आएगी सुबा जाएंगे तो यह अच्छा रहेगा क्योंकि रात को हम लोग जाएंगे ना तो कुट्टे काट सकते हैं अगर सुबा जाएंगे तो इंसान होगे तो चोड़ देंगे में इंसान तो अपने घर में पढ़े रहते हैं पड़ोशी के घर में चोरी होती है तोच सब मनाया करते हैं देखो इस जिगह पे यह हम लोगों की पहली चोरी होने वाली है तो हमें बहुत ध्यान रखना होगा तो पीछह रहे तूने तो गहाँ ता घर में कोई नहीं फिर गेट कैसे कुला पड़ा है यह मलाया चल तुम हो वो आप गाव नहीं गई क्या माने तुम्हे नहीं आने के लिए काया था ना क्यों आई हो आज घर में कुछ काम नहीं करना है जाओ तुम आए वो करर दो कर दो कर प्रि Jessie व चीपन कर फ्रु है कर प्रु कर स्मी इंड़ कर साभ़ आक बड़ एए ए क्या कर रहा है यह सब गलत है जो रहा है हाथ मार दिया क्या हूं यह दोनों ने अगर इसे होश आ गया और इसमें पुलिस में कंप्लेंट कर दी तो क्या करें करें क्या करें कर Ч वा अरी झार यार झारी कर झार झार झाराट थाम कर प्र थेता कर झार T केंपी, गली से जो आवाज आ रही वो सुनी क्या तुने, सांस के साथ साथ खोन मिल के कैसे, सुनने में बहुत मज़ा आ रहा है मुझे, केंपी, बहुत में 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 कि यहां पर खून लगा है तुझे कुछ हुआ है क्या यह मेरा नहीं है तो फिर उस लड़की का चोरी करने का यह उस लड़की का तबाह करती है शरम है जाती क्या अगर तुझे हीरा मिल जाए तो चोड़ दे क्या वैसे ही हमेशा इस्तेमाल के फूल सुने मिलेते हैं पहली बार मोगरा मिला तो छोड़ दी क्या उसके मज़े ले लिए तो अब बच्चा है तेरे बस की बात नहीं है हमारे रस्त उसने के बार तू भी निचोड़ लेना और तुझे क्या हुआ उससे मारे बीना नहीं आ सकता था तुझे गले के उपर वाला माल पसंद है लेकिन इसे गले के नीचे वाला माल पसंद है और मुझे गला ही पसंद है गला काटने के बाद साउंड जो आती है वो उस साउंड के लिए मैं कितने भी गले काट दू ना मन्सूर सब्सक्राइव छाथ एक कामी ठीजे करना नहीं आता है, वो घर देखे आया है क्या, समझ में नहीं आता है, वो मरा है देखे बिना अंदर चले आते हो, तो हम मर जाते हैं, एक तु अपना काम देख, मैं जब वो घर देखने को गई थी न, तब वो बुड़ा बहुत अंद्रूस था, ऐसा इंसान रातोरात मर जाएगा, यह मैं सपने इवी नहीं सोचा था, उस कमिले को आज ही मरना था क्या, एक दिन और रुक जाता था, तो मैं ही मार देता हऊसे, कुछना कुछ काम होगा यार, हां, हां, हे, हां, हे सिन्ट, कोई आवाज तुझे सुनाई दे रही है, लगता है काई ट झाल झाल प्र। बुखर में आकि रियोो डिवी चील लंडी जाओ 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 येल लिजाओ जाओ- कि परे जिडेखां कि पिले दो से बाखेखां कि आई हैं? यजा यजा! यजा ये इंदा ये! पर कुछ भी नहीं मिला हमारे पास कोई सबूत नहीं है यही बताने के लिए तो में स्टार दिये हैं क्या सी आई डोंट वांट एनी एक्स्प्लेनेशन आई वांट दे रिजर्ट चाहिए तो मुझे 24-7 एक्स्टा फोस चाहिए सर इफ यू कन प्रवाइड देट आई दू सम्थिंग सर ओके बट माइंड इट रिजर्ट हंडर परसंट चाहिए यस सर पूरे दिन मस्दूरी करने के बाद भी भर पेट खाना नहीं मिलने वाला समझ यह वाला वो सराजा गुपतक आजाना चाहिए था ना कुछ ना कुछ तो करना ही होगा ना सिर्ट ले वो देख आ गया ये भी आ गया ना आर लिवए नहीं कर सकते हैं मत ALL कर देख दें के लिए वो कुछ ना कुछ तो करेगी एसे हम देखते थोड़ी बैठेंगे कुछ ना कुछ दो करना ही होगा क catastrophe के यूरा करो कमेनी कहीं कि 15 दिन हो गए हैं एक दिल में लूट नहीं कि हमने एक पैसा नहीं हमारे पास और तु यहां बीड़ी पी रही है तो मैं क्या करूं फिर जून दी तो रही हूं कोई भी मुझ पर भरोसा नहीं कर रहा है घर में आने भी नहीं दे रहे हैं मुझे सब लोग मुझ पर शक करते हैं तु कोई है साधू है क्या जो तुझे घर में बुला के बिख्षा देंगे एक काम कर एक छोटे बच्चे को कोदी में उठा किया तर्जों काम नहीं कर सकता ना वो दया करेगी हुम माजी माजी कौन है माजी क्या है तीन दिन से बच्चे की तब यह ठीक नहीं है भूग से रोधा ही जा रहा है खाने के लिए भी कुछ नहीं है अरे सुबह सुबह यह आ जाते हों रुख आते हूं अरे सुबह आते हूं कर दो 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 कर दो कर दो पुलिस फोर्स बढ़ा दोगे तो क्राइम केस कम होंगे ऐसा कहा था न तुमने अब क्या हुआ फोर्स भी बढ़ा दी गई है फिर भी तुम इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पाए और उस एरिया में एक मडर और हुआ है बिल्ली अंधी है तो चुहे ने कुछ भी कहके उसे हसा दिया ये सर्फ तुमारी ला परवाई है सोरी सर ये केस अगर रेगुलर क्राइम की तरह रिवेंज मोटीव प्रोवोकेशन जायदात के लिए या फिर आपसी जगडो के लिए होती तो हम क्रिमिनल्स को आसानी से पकड़ सकते थे और अगर हमने पकड़ भी लिया तो ये केस मजबूत नहीं होगा इंग ए रिस्पांसिवल पुलिस ऑफिस सर आपके मूँ से ऐसी बाते हैं ये सर इस केस में नया रूप लिया है इस केस में रिवेंज या प्रोवोकेशन कारण नहीं है हमारा कोई भी कुछ नहीं कर सकता इंसान के शरीर का महत तो नहीं समझते वेसे पैसो के लालच में किसी की जान लेने के बाद खुशी मैसूस करते हैं वो अगर एक शब्द में कहा जाए तो इस आर साइको किलिंग सर ये क्या कहा रहे हैं आप? अन वाट बेसिस यूर टेलिग दिस? सर मैंने इनके क्राइम्स में कुछ पैटर्न्स अब्ज़र्ब किया है वो क्राइम सीन में फिंगर प्रिंट्स फूट्प्रिंट्स अवाइट कर रहे हैं बलड एंड अस्पर्म सेंपल्स को मिटा रहे हैं विक्टिम के शरीर के आसपास वो छेड़ छाड़ कर रहे हैं स्निफर डॉक्स को क्राइम सीन अवाइट करने के लिए मसालों का छड़काव कर रहे हैं ये हत्याएं करने वाले एक ही गैंग के हैं ऐसा कहने के लिए हमारे पास सिर्फ एक ही सुबूत है वो सब को गला काट के मार रहे हैं सब डेफिनेटली ये सब करने वाले एक सिर्यल किलिंग गैंग सर सर इस तरह के क्राइम करने के बाद अगर क्रिमनल्स कहीं छुप जाये तो उन्हें आसानी से पकड़ा जा सकता है पर इस सप्राग को करके आप राधी हमारे आसपासी घूम रहा है आप जो कह रहे हैं अगर वो सच है तो फिर उन्हें क्रिमनल्स को कैसे पकड़ेंगे तो तुम क्या शनी मंदिर होकर क्या आयो पता नहीं क्यों ताइम ठीक नहीं चलना अपना जब भी किसी के घर चोरी करने जाते हैं तो घर में कोई न कोई होता ही है औरतों के तो दर्शन दुल्लब हो गया है सिर्फ बुढ़े और मर्दी हैं इसलिए मंदिर चला गया था हाँ उसको मैंने हाथ दिखाया ना हाथ देखके बोला तुझ पर सनी का दोश है सर पर सनी बैठा हुआ है और तुझे पता है क्या बोला मेरे सर पर राज योग भी है और लाइफ मजे में कट रही है मैंने उसे बला जरा सर उठाइए और उसे ला काट दिया मैंने ते फिर तो ने इसे किया ना आप सब सही होगा प्या सही होगा पता नहीं कर शिकार नसीव होगा चला रे चला दे अरे भई यह घटना तो होती है हलो सर में बटा बाग कर रहा हूं कोना कुंडी के पास लड़की का रीपो मडर हो गया है सर क्या मैं स्पॉर्ट पर ही हूं सर वर्ण फ्रूल वर्ण पर्ण वर्ण यह झाओ ग्वर्ण वर्ण और यहां पेस को सर दुपहर बारा बजे के आस पास ही मडर हुआ होगा मगर किसी दरा का प्रूर नहीं मिल पाया है एंबुलेंस आने ही वाली है सर सर, फॉरंसी टेस्ट भी मैंने शुरू करवा दिया है लेकिन सर, हत्या में यूज किया या कोई भी हत्यार हमारे हाथ नहीं लगा है विक्टिम के शरीड के जेवर कहा है पता नहीं सर लो आजा चाल पुलिस बहुत होश्यार हो गई है कभी भी हमें पकड़ सकती है उनकी हमारे उपर सकत नजर है अगर वो हमें इसी तरह ढूंदेंगे ना तो किसी दिर हम लोग पक्का पकड़ना जाएंगे उनके साथ ही अगर हम रहेंगे ना तो फिर तुम सब दो मैने मजदूरिया खेतों में काम करते रो चोरी कर के दो मैने के लिए ज先 आक आते तो इन हत्याओं के बारे में भूल बूल जाएंगे ओ Light का वैंट काहां से आरहे हो और किया ले जा रहे हो तो यह टी वी है Carlos कारीज करिजारे कला ला रहे हो तो टीवी खड़ीजी नहीं तो नहीं है तुम्हारी कहां रहे हो ये खूotes हुड़ा आइसे कमा सोचा और दो लो हमें आट तो तुम धोनों को प्रताप सर हर अपराद में एक ही चीज मिस्स हुई है और वो है विक्टिम्स के जेवर ये सर चोरी किये वे जेवरों को बड़ी दुकानों में बेचना बहुत मुश्किल है यही कोई छोटी मूटी दुकान में वो बेचते होंगे सो अपने इंफॉर्मर्स को बोल दो कि वो लोग ऐसी दुकानों पर नज़र रखें चीज़ सर इन केस एनी सस्पीसिस एक्टिविटी कि आफ दे रखें से ल Taoको की आ आ-ा इन लूल टुकानों कि दो महीने जेल में रहके आयो जवान लड़की की तरह दो घंडे से कर रहे हो कि ए बहुत तेज़ दूप है पहले तुझा कि अपना काम उठ्टा है हाँ चलता हो गया ना चला जा बैठ्जा बैठ्जा अब मैं जाता हूं हमारा क्या होगा कि अरे मलया और अक्यले तक हुले है यह कि अला लिगाए मुझे पैचाना नहीं क्या कौन से गओं क्यों तुम कपणậ ना क्या झाइसे हो उसुना तक तुम्हारे सारे लोग मर घए अरे क्या है जो मर गया ऐसा कह रहें काम करते वक्त पत्थर गिरा था बस अरे थोड़ी मदद करोगे क्या है बोलना यह जब से पैर टूटा है लंगडा रहा है कोई काम नहीं कर पाना तुम्हारे साथ अगर रह जाओ तो देखो हमारा गुरु यह है यह जो कहेगा वह होगा क्या करना है बोलो रह जा अरे मैं भी कर क्या हूँगा ना यह जल्दी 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 होगे क्या बुज़ूर कहते हैं कि खड़े लोके काम करो और है मैं कि जुका के काम कर रहे हैं जा के मजे कर ले जाओ जाओ अब उसे देख शेट नमस्ते सिट क्या चाहिए शेट मेरे पास कुछ जेवर हैं देखो कौन से जेवर हैं यह सार अब बुल्दाल के में रोड में महालक्ष्ट ज्वलर्स होएक आया है सर उस आदमी को देखके हामेशा को रहा सार अगे से उसे फालो करते हैं झालो करते हैं आप चाल के घुब I am me तुर्धार थे तुर्प्रतेक्षे डिए क्वर्देर अटुर्प्रतेक्षे सर्ट यह सामान तेरा मेरा नहीं सर्ट मैडम यहापका है यही मारा नहीं सब्सक्क्राइब वे जादा हिरमत यहीं हो ठीक है तुर्थ तो यह तेरा नहीं है नहीं से मेरा नहीं है और यह जवर है कमीने चल तेरे साथ विजय उसमें कहा है कि इस चोरी में जो भी लोग शामिल है वो सब से ले जाकर मिलवाएगा क्यों बे सुबह से खुमा रहा है मुझे क्या सर तीन बार मैंने डिजर्ट अलवाया है जुसको आप ढून रहे हैं वो नहीं मिल रहा तो इसमें मैं क्या करूं सर अबे मेरी ना काट रहा है क्या सर नहीं सर चाब से ड्यूटी जॉइन की है कभी बैंगलूरु घुमा नहीं है सुबह से खुमाए जा रहा है तो मुझे अंता नहीं है मुझे सर यह से थोड़ा आगे जाके एक अच्छी बिरियानी वाला ठेला लगाता है बस आगे ही सर वहां पे मेरे लोग खाना खाने के लिए आते हैं वहीं चलो सर वो लोग पक्का आएंगे चूट तो नहीं बोल चली वर प्ली स्टेशन चलते हैं सर उ चोडने क्या मुझे वे तर जाकर दैने कर बिरियानै वाला है ऑका चल चल सरकल से हर यह ओनमर मुझे यहां पर लाया है अगर एक बात बिखला तो छोड़ू है तुझे चल नमस्ते सार नमस्ते क्या चाहिए सार वो एक बिर्यानी दे सर बिर्यानी बहुत फेमस है को बैराराइस नहीं कुजा है कर अभर काम किये तुम्हें को तुझे के अगश हो अच्छी एक बार मच्छी बिर्यानी खाके दिखो सर बहुत अच्छी है उरे मच्छी में होता है तो बख्रे में भी होता है नहीं अरे छोड़ यह खाले यह लो भाई दो पैर में दो बार खाना खाया और अभी यह बिर्यानी खा रहा है बोलो भाई मुझे शुगर है सारा दिन खूंगो के मिला पाउं दंद कर रहा है इमान दरी से बता वो कब आएंगे आ जाएंगे सर आस पास ही होंगे बिर्यानी खाने जरूर आएंगे सर चोर है क्या एक नमबर का चोर है किसी का ढूंड रहा है लगता है इनका रख पिशाज का वंश है खा खा कर छुपे होंगे कहीं पर मेरे हाथ लगे तो दो दूंगा एक एक को मेरी आखोंगों से बच्टर कोई निकल नहीं सकता है जा दिखाओ तो पिडियो नहीं देए आ और एक ब्रियानी चाहिए वह हमारी तलाश में ही उसे यहां लेकिया है हमें दूसरी जोगा चले जाना चाहिए अधिया दान्स कर रहा है चल जाके जीब में बैठ सर्व मेरे लोगों को फिल्म देखना बहुत पसंद है जब इस चलेंजी वी की फिल्म लगती है ने सर्व देखने जरूर जाते हैं आज एक नई फिल्म रिलीज हो रही है वो लोग देखने थेयाटर में जरूर सर्व भगवान कसम को चिरेंजी वी बहुत पसंदे फिल्म देखने जरूर आएंगे सर्व अगर वह वह नहीं मिले तो इक तिरा दवा दूंगा चल अब एक सर्व कोई दीख रहा है क्या सर्व अभी सब्सक्राइं नहीं है फिल्म शुरू होने से परले यहां पर जरूर जाएंगे सर क्यों पहले नहीं सकते क्या भेहरे आएंगे तो आप उनको पहचान नहीं जाएंगे सर और अंदर जाकर देखकर आओं कि इस जीडो नहीं सर अपने लोगों को तो एस दोलो लग रहा है तुझे नहीं सर चल मैं भी आओंगा क्या थिया वें आपको देखके अंदर कोई नहीं आएगा आपने गल्टी कर दी तो फिर अब एक काम करते हैं सर क्या मैं अंदर जाके पर छुप जाता हूं और उन लोगों का इंतिजार करता हूं जैसे ही वो लोग आएंगे मैं जोसे सीडी मार दूंगा सर और आप उनको पकड़ लेना सच किया रहा है हां सर आप वह सुबह से मेरे साथ घुमघुम के परिषान हो रहे हैं सर अपको तो शुगर भी है को अच्छा आदमी लगता है तूँ जाके आ मैं एंट्म चुप जाता हूं हां जाता हूं है कि यह भाग गया तो आपकर है कि लिख आट आपकर आँशू Nori क्या क्या पब्लिक है बापने खतर नाख है अपने गलती है चेरन जीवी की फिल्म के बीच में जाएंगे लोगों ने पैसे मुझे देख लें तोड़ी यहां चेरन जीवी को देखेंगे वो माव माव मेरे बीबी फिल्म देखने गई तोड़ी मुझे फिल्मीघो देखने थी पता नहीं क्या क्या कर रही थी चुप चाप यहां से निकल जा रही तो मानू का बहुत बेवी को अंदर बेच के यह चिला रहा है पेवाखोफ गईगा कि अधर बेचा पबलिक ने आपको गाली दी इन बाध धक्का दिया सब देखा मैंने बुला सकता था ना सर चिरन जीवी की फिल्म देखते वक्त कोई पैसा भी देगा तो भी आमने उड़ते हां तेरी तो आपकी बास देचलता हूं पुझे चल्ट कि अधर बास देखते विल्म देखते हैं पुझे चल्ट चांते हो अपनी लाइफ में मैंने बड़े-बड़े क्रिम्नलस देखे पर ऐसे कमीनों को पहली बार देख रहा हूं पूरी रात जम कर दिया फिर भी देखो कैसे पहले है सर वैसे भी आज गवर्मेंट हॉलिटे है परसो संडे है हमें तीन दिन मिलें सर इंसे सब उगलवाएंगे सर सही है प्रताप सर कुछ दिखाई नहीं देनी चाहिए और नहीं कोई आवाज आनी चाहिए ओके ठीक है सर तुम सब लोग अपने परिवार को दो हफ्तों के लि अब रोये मत साब मैं आपका कुछ नहीं भी गाड़ूंगा अपने मेरे को बिर्याने के जाई फिल्म भी दिखाई ए तू गला काटे का सले नहीं रो रहा प्यास काटे पर इसी तरह आंक से आशू निकलते हैं समझे जवाब को साब क्या है बे गला काटते बग भी हमारी यहांको मैं आशू नहीं आता है साब पता है अब को मतलब तूने ही यह मान रहा है तू है अभी तो कहा तुने किसने का वह औरो ओ लहाव उन्सान आधा तो ऐसे रहता है लेकिन दिमाग खराब होने पर ऐसा हो जाता है तब आप बताता हूं बेभगो पहीं का उरत है नहीं चाहिए तुम्हें चाबल तैयार हुए के नहीं देख ज़रा सर मैं आके लिए उठाने ही सकती आप भी आजाएए ठीक है मैं आता हूं है तो क्यों उठ रहा है अकेली उठानी पाएगी ना इसलिए हमसे का भूल हुई जो यह बदबू हमका मिली अच्छे कर्मों की है यही सजा हमको क्यों मिली है बदबू अब यह कोई मंत्र पढ़ रहा है कि जो घटो लगा रहा है यहीं तो क्रिया है से यहां बैठे बैठे बहुत है आइडियाज आते हैं क्यों भागने का है क्या वैसे नहीं से तेरे आइडिया के चकर में पूरा इंडिया ही डूप जाएगा और किती बदू भाएगा जली चाहरा नांग में रूई डालके खड़े हो स जिस ने तुम्हें बिना कुछ पूस्ताज किये दया करके घर में काम दिया, उसी का रेप करवा के गला काट कर मार दिया तुम लोगों ने, बोल, तु ही उस घर में काम मागने गई थी न, दो पहर एक से डिर्ड बजे की बीच तुम घर में सफाई कर रही थी न, बोल साहब, काम कर रहे थे, इससे लिए हमने ही मारा है, ऐसा आप नहीं कह सकते मुझे पता है, उस दिन तुम वहाँ पर मौजूद थी, उस जगन्ने अपराद में तुम्हारे साथ और भी चार लोग हैं, इन कमीनों को देखो और बताओ कि वो कौन-कौन है, बोलो वो पता लगा न, तो आपका काम है न, साब है, मेरी बात सुन, पता लगा होंगा और साबी प्रिक कर दूँगा तो देख भी जा वो तो ऐसे कह रहा है, जैसे हमने सब कुछ उसकी आँखों के सामने किया जो सच है उसे वो बताकर इस नर्ग से बाहर निकलते हैं, नहीं तो रोज-रोज ऐसी मार खाने पड़ेगी हे, हमने जिस पे भी हट डाला वो तो ऊपर चला गया है, अब लोगों का भूत नीचे आके कोट में गवाई देगा क्या अगर उसके पास गवाँ होता तो यहां पर लाके हम पर इतनी मेनद क्यों करता, गवाँ मिलने तक कोई मानेगा नहीं ए, उसे जितना भी मारना है मारने दो, लेकिन कोई भी सच नहीं बदाएगा वैसे भी है, एक बात तो अच्छी है, पेट भर खाना जरू बिल रहा है, तो पेट भर खाते हैं ना खाना मुझे सिर्फ खाने के लिए खोड़ना है, जितना हम हो बंद करके रखेंगे, उतने दिन तक हम ज़्यादा सिंता रहेंगे तुम्हारा क्या है, बटन मच्छी खाके तुम भी वैसे ही हो गयो एक दम, मेरी हालत देखो, खड़ा हो रहूँगा तो बैठना नहीं हो पाता, और बैठ जाता हूँ, तो खड़ा नहीं हो पाता, हमने जो किया है, उसे मान लेते हैं, और जेल चले जाते हैं इस सारे क्राइम हमें लोगोंने की एंसर, मुझे इस बात की पूरी कन्फरमेशन है, ये बात इने भी पता है, बस इनके खिलाफ कोई गवा हमें नहीं मिल पा रहा है, इसी बात का ये फायदा उठा रहे हैं इस केस में इने अंदर करना है तो, हमें गवा की जरुवत पड़ीगी सर ऐसे खिलाओगे तो ये कैसे मूझ खो लेंगे, तीन दिनों तक इने भूखा रखो, पेट खाली रहेगा न? तो अपने हाँ सच बाहर आ जाएगा ठीक है से ठीक है, बारी चोड़ो, बावल चोड़ो, आज बोलना छोड़ने को नुखा चो रहे हो अरे, एक वक्त क्या खाना तो देंगे न? अरे, एक वक्त नहीं खाओ कि तो मर नहीं जाओगे सब खाली है खाना दो, भूख लग रही है अरे, भूख लग रही है अरे, खाना दो ठाना दो, अरे, मर नहीं सब भूख लगे आक क्या अरे, पानी भी नहीं व्ने दिया खाली भूख लग रही है को राई व्जङ na खाली है पानी पाई और रहे कर दो कि कर दो कर दो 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 हुआ है कर दो कि अह बेंगा प्र नह है कर दो जतना खुआ दो कर दो कि यह थे पहले खाना को उसके पार सच बता बैट जा अब बोल मेरा नम सुमु है साब मैं सुबर्मनिया मंदिर में चोरी करता था साब मैंने किसी को नहीं मारा और मुझे पदा भी निजा कि यह लोगों की हथ्याई भी करते हैं इन्होंने बोला कि चोरी हो औरी करेंगे तो मैं इनके साथ आगया है साब तभी आपने उस दिन मुझे पकड़ लिया वहां पर आपको एक बार पहले भी देखा था साब हम लोग हज्जा करने के लिए जिस घर में जा रहे थे आप उसी रोड से गुजर रहे थे साब उसके पहले मैंने आपको कभी नहीं देखा था साब उस दिन जिवर में बेचने गया तो आपन मुझे पकड़ लिया और मैं यहां पर आ गया है अब जा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है प्रताप सर्व उस दिन मैंने कहा था ना बस अब यही तरीका हमारे पास बचा है अब बस देखते जा एक एक करके सब कैसे सच बताएंगे जब वो आ रहा है एए रूचरे आए सर नमस्ते साहब नमस्ते यह कौन है पता है क्या नहीं पता से उठाई से चले दरा चले दरा बोलिए ठीक से देख के बोलिए साहब इसे मैंने पहले कभी ने देखा है साहब ए क्यो शुट भूस हो तो मेरे से जवर खरेते हो ना से खरेते हो कि नहीं बोलो साहब मैंने चोरी के जिवर नहीं खरेते साहब चोरी के बारे में तो उसने जिक्र ही नहीं किया साहब उसकी आखे देखो साहब वो किसी और को दिखाना चाहता और आप किसी और को समझ नहीं साहब हम्, ओके सर, I am very sorry, because, शायद ही आप जैसे लोगों को बेवकूप समझता है, ऐसे ही लोग आप जैसे लोगों की इज़त मिट्टी में मिलाते हैं, एक मिमर का कमीना है, यह लीजिये सर, लीजिये सर, अब इसे मारिए सर, मारिए, मारिए ना सर, मारिए, मारिए, एह, मुझे म अब भारेगा, चार साँसे मेरे से चोरी का जेवर खरीदता तो मुझे मारेगा, सुर्मनयiseen स्वामी पंदिर का जेवर तुने लिया था कि नहीं बड, इतना मुनाफ़ा कमाया, झूड़ बोल रहा है, मुझे नहीं पैचानता है यह जूड बोल रहा है, और तो आदूमने तुमने उसे मारा नहीं, वही जूता मैंने इसे दिया, इसने मारा, तुमने जूट बोला था, इसलिए तुम इसे मार नहीं पाए, साहब, यहाँ पे नहीं साहब, सब देख रहे हैं, दो मिनिट साइड में आई न, अब बोलो, साहब, मुझे माफ कर दो साहब, उसमें सारे जिवर मेरे पास ही बेचे हैं, साहब, साहब, वह जिवर मैंने पिगला दिया है, साहब, सारे जिवर मैं आपको वापस कर दूँगा, कोट कचेरी के चक्कर में मत पसाइए, प्लीज साहब, खाकी वर्दी देखकर जो सच बाहर नहीं आया, वो वर्दी के बूट की मार से बाहर आ गया कल सारे जेवर लेकर पुली स्टेशन आ जाएए जाएए ठीक है साब है है से आओ इसे चल बैट तेरे सारे लोगों ने मुझ खोल दिया है अब तुझे भी खोलना होगा वो खोलेगा ना अब तुम कुछ भी कर ला मैं मुझ नहीं खोलूगा है वूमन बॉडी में सिर्फ दो स्कॉयर मीटर ही चर्भी होती है कोई भी हो अगर एक स्कॉयर मीटर कुछ अंदर जाता है तो सच बोल है देता है देखता हूँ तु कब तक सहेगा मैं जाने है शेर हूँ गास नहीं खाऊँगा भूखा मर जाऊँगा लेकिन कुछ नहीं बोलूगा लेकिन सिर्फ दो इंची अंदर गया है तकाप इस कमीने ने पांस साल में जितने भी जुरूं किये हैं वो सब उगलवालों आप जीत गए शाफ अमारे मुझ से सच अगलवाली है शाफ पर ये अंत बिल्कुल नहीं है साफ तुम्हारे पास कोई असली गवा तो है ही नहीं है अगर मैं हारने वाला होता तो भगवान का त्रिशुल मिलने के बाद तुम सब मुझे नहीं नहीं वह हथियार देने वाले भगवान गवाने देवी क्या ये भगवान का ही नेड़े है अग तुम लोगों के बचने का कोई चांस नहीं है मैडम नमस्ते मैं इंस्पेक्टर हो आए ना अंदर आए थैंक यू बैठिये मैडम वो पांस साल पहले आपके घर में चूरी हुई थी और फिर आपका बलतकार हुआ था ऐसा हमें पता चला है सर आपके जरूर कोई गलत फहमी हुई है यहां ऐसा कुछ नहीं हुआ है मैं प्रताब ब्रिंग दैमीन ओके सर अब इंदर आजाओ आओ आओ चल्ली आओ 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 लाइन में सब लाइन लगाओ खड़ो जाओ चलो तुम भी आओ मैडम इन कमीने हैं असी लोगों को मारा है उसमें से आधे से भी जादा औरतों को रेट करके मारा है शायद उस दिन आपको खुश किस्मती थी कि आप मौत से बच गए मैडम मैडम मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ कि आपको इस बात का दर है कि अगर ये बात बाहर गई तो आपकी फैमली को समाज में एक अलग नजर से देखा जाएगा बटाई प्रॉमिस यो कि आपको कोट या पुली स्टेशन में आने कि कभी भी कोई जरूरत नहीं है ये बात में किसी को भी पता नहीं चलने दूगा मुझे तो सिर्फ एक ही चीज चाहिए उस दिन रेप करने वाले यही थे क्या मैडम ऐसे लोगों के गुना करने से ज़्यादा आप जैसे लोगों का चुप रहना हमारे समाज के लिए दुर भग गया है ये झाल के लिए आप जाए उसार नहीं आप लाकिशार ये खिए आप लाकिशार ये चलने दूगा है ये दी चलो के जाए प्सक्ति अदू नहीं करता है मिला नगवार तंदरा लोग पाँच साल असी केस तीन राज्यों के पुलिस की आँखों में धोल छोग कर जानवरों की तरह गूम रहे थे तुम लोग हेई इस दुनिया में कितना भी इंटेलिजेंट क्रिमिनल हो किसी ना किसी जगे पे कोई छोटा सा सबुट छोड़ ही देता है पढ़ाई का एक अक्षर तक नहीं आता है तुम्हें लेकिन तन्या हत्या करने के बाद तुम्हें करा तक नहीं छोड़ रहे थे बता कैसे किया ये सब अपको पता है साथ जब मैने पहली अध्या कि थी तब भी पकड़ा गया था सब यह लट रहा हो ओके आज़िसी को भी अंदर बताने के ना आज़िए वंदी कंट्रोल लूँ ठीके ठीके रहा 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 सार कुलिए शर कहां से आरहा थूलाग पारई सब्सक्राइब यह कुंसा नहूंा है कोज दू पुलिस है मैंने क्या गलती की साहब मुझे या पुलिस टीशन क्यों लाए हो साहब बात कर रहा हूं तो आप मुझे मार रहे हो मैंने क्या किया वो तो बताओ साहब पर आपके चेरे पर इतनी टेंशन क्यों है सर टेंशन नहीं होगा तो और क्या होगा अभी तक एक भी क्लू नहीं मिला क्या बताएं सर मुडर करने वाले क्लू तक नहीं छोड़ते सर सही का आज कल क्रिम्नल के पर इतने हिम्मत होती है न उससे जादा वो दिमाग इस्तेमाल करते हैं क्या सर पनुलिस से जादा दिमाग किय legitimate क्या हैं वो कहीं पकड़े नहीं जाएं इसलिए पहले ही प्लान करके रखते हैं तुम खुद ही देख लो रेप और खून करके भाग जाना अजकल बहुत असान हो गया है वो लोग हाथों में तेल या खून लगा लेते हैं जिसकी वज़े से फिंगर प्लेंस या क्लू मिलने का कोई चांस ही नहीं होता उस कनकपुरा वाले केस में देख लो एक महिला का रेप करके उसका मडर कर दिया गया और कोई भी क्लू हाथ नहीं लगा अब बताओ जब पुलिस के हाथ क्लू ही नहीं लगेगा तो किसी क्रिमिनल के उपर हम हाथ कैसे डाल सकता है कोई सवाल ही नहीं उड़ता और एक खास बात बताता हूं सुनो अगर हम लोग किसी तरह से उसे पगड़ भी लेते हैं तो सबूतों के अभाव में उसे छोड़ना पड़ जाता है तो आदे के ऩज़को क्यों बहुतना है थे एक आदे तरह से खास को करवानिंग सर्भा साप! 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 मैंने कोई गल्ती नहीं की साप मुझे जाने दोना साप मुझे जाने दोना माफ प्रूजा तुने गलती की है या नहीं है मैं फैसला करूंगा चुप चाप जाके बैटो हाँ पर एक तुम ऐसे टेंशनल पर से मूड़ खराब कर रहे हैं सर सुबा फोन आया था वो बंदीपुरा में चोरी हुई थे ना और हम उन लोगों को ढूंड रहे थे ना वो दोनों मिल गाएं सर तो फिर इसे क्यों पकड़ा है बेज दोबार एक चल अगर दोबारा तुझ सड़क पर फेर से पी के नजर आया तो तुझे चीर करके रख द तुबले सवानी देमी तरिमिंगे कर तो शिर को पिजरे से बाजन्या स्वाचीजा प्सुझत देखाना प्रताप हमारे ध्यान ना देने के कारण कितने सारे निर्दोशों पे जुल्म हुए है हाँ सर और अगर नियाय करना है तो इनका एंकाउंटर करके खतम कर देना चाहिए नहीं प्रताप कोट में इने सिक्षा दिलाते है आपने बिल्कुल सच कहा गवाह मैंने बनवाया पर सब केस के लिए नहीं सही केस को आधार बनाके इन्हों नहीं ये सारे अपरात किये इसका यकीन करके नियाय की स्थान पर प्रस्तूत करने के लिए मैंने इस केस में गवाह बनवाया जेवर पस्तूत किये अपनी ताकत से यकीन दिलवाया क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि चाहे सौ गुनेगार भज जाए तो भी परवा नहीं है लेकिन किसी भी मिर्दोश को सजा नहीं मिलनी चाहिए बुनाह चाहे एक हो या सौ गुनेगार को सजा मिलनी ही चाहिए ये लोग बाहर आके किसी भी मिर्दोश पे अन्याय ना करे ऐसी मेरी सोच है मैडम रामायन और महाभारत में बुराई को खत्म करने के लिए राम और कृष्ण ने धर्म युद्ध किया था और ऐसे राक्षण को सजा दिलवाने के लिए मेरा किया हुआ ये धर्म युद्ध है मैडम मुझे किसी को भी कोई एक्स्प्रेमेशन देने के आवशक्ता नहीं है ये सब हार्ट कोर क्रिमिल्स हैं ये इन्हीं भी पता है और मुझे भी जब इन्हें गवा के साथ कोट में पेश करू ना तो जजस सहाब इन्हें फांसी की सजा सुनाएंगे ये केस मेरी जिन्दगी का सबसे खराब अध्याय है I hate this story There is no absolute truth in the world सच और जोट सिक्के के दो पहलू होते हैं शेयर के चलित्र के बारे में जो भी जिकारी ने कहा वही सच है हम यही मानते हैं जिन्दगे में अपराधी बनने वालों का परिपेक्ष मैंने दूसरे भाग में बताया है आपने अब जो तीसरा भाग देखा है ये पुलिस का परिपेक्ष है ये सच के करिमिल्स हो सकते हैं या फिर निर्दोश हो सकते हैं इनको सजा मिल सकती है या फिर निर्दोश होकर बाहर आ सकते हैं। जो हत्याय हुई है इन्होंने ही की हुँगी या फिर ये जूट हो सकता है। पर हत्याय हुई है ये सच है। समाज में ऐसे लोग और कितने हैं ये पता ही नहीं है। जो कुछ भी हो आपके दर्वाजे की घंटी बचने ही दर्वाजा खोलने से पहले समल के रहिए।